इस तरी की ऐसा आप अक्षर लाइटरों से करते हुए, ये लेकिन आज एस वीडियो में हम आपको छिखांगे आप पिक्सार से ऐसे और ए डे इस लेकще कर सबस्थिखते हो उप्य सबसकराइब राइपको सबसे पहले और वीडियो पसंद आए तो लाइक चो करना है पसंद आए तो डिसलाइक भी कर देना ताकि हमें पता चल सकी कि हमारी वीडियो में कुछ न कुछ कमी है और अगर आप अपने फोटो परिशनली हमसे एडिट कराना चाहते हो तो आप इस वीडियो को सुरूच से लिए के लास तो दोस्तों आप देख पर हो कि मैंने अपनी फोटो को इंपॉर्ट के लिए पिक साट एप में आपको फोटो पिक साट है में इंपोर्ट करें रहे होगा या थे आपका फोटो का बैंगराउंड या पूछ इस कलर का होना चाहिए यानि कि बुथ ग्रीन-विरीन कलर का होना चाहिए योप्स इंसके बाद आपको एफेक्स वाले उप्शन में चले जाना है यहां आने के बाद इक आपको यहां पर मिलेगी स्कूदहर बहुत सबसे लास्ट में यहां पर यहां आपको मिलेगी स्टीरेशन से चुरेशन को आपको इन की रिच कर देना है यहाँ पर लगबग मैं यहाँ पर 95 क्या सबस्ट रख देता हूं आपको भी कुछ इस तरीकिसे रख लेना है ठीक है उसके बाद इरेजर को सेलेक्ट करने के बाद आपको इसे फेस से रिमूब कर द तरीके से हम यहाँ पर रिमूब कर देना है आपको भी कुछ ऐसे ही जूम करके रिमूब कर देना होगा रिमूब कर दोगे तो आपकी फोटो अच्छी लगेगी यहाँ समय हैंड से भी रिमूब कर देता हूं आप अपना हैंड से पैर से फेस से यानिके स्कीन के जो भी प आपको दिख रहे हैं वहां पर आपको रिमूब कर देना है जहां पर क्लोथ है वहां पर तो क्लोथ पर आपको इसके एफेक्ट रहने देना है उसके बाद डन कर देना है इतना हो जाने के बाद आपको मर्ज कर देना है यहां पर आपको क्लिक करना है और यह मर्ज हो जाएग हूँ जैसे कि ग्रेन वाला कलर इस तरीके से मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ उसके बाद यहां से आपको इसकी जो हाँ पर लिखा हुए रिप्लेस यू तो इसको आपको आगे पीछेगर के देख लेना है कि आपको किस कलर का बैगराउंड चाहिए ठीक है तो आपको जिस भी कलर का बैगराउंड चाहिए आप लागर चोड़ सकते हो जैसे कि मुझे तो यह पसंद है मैं सिंपली यहां पर चोड़ देता हूँ ठीक है उसके बाद यहां से आपको डन वाले आइकन पर उपर साइल का मार्क मिलेगा उस पर आपको क्लिक करना है और यह हो गई डन और आप आप देख पार होगी कितना जट से हमारी फोटो का यहां पर एडिट हो चुकी है इस तरीके से आप अपने फोटो का बैगराउंड कलर चेंज कर सकते हो जो कि लाइटरों में करने में आपको बहुत जयदा समय लगता है आपको पता है कि लाइटरों में यह प्रिशेट अ आपको यहां पर थोड़ा सा ड्रोव कर दें उसके पाद सेव पर क्लिक कर देना है आपकी फोटो आपकी गैलेरी में से वह जाएगी और यह फोटो जो होगी वह फूल एच्डी में इस तरीक से अगर आप सेब करोगे तो पिक सब्सक्राइब अपने फोटों को आप आप इस फिलाल के लिए इतने ही अगर आप अपने फोटो हमसे एडिट कराना चाहते हो तो आप हमें इंस्टेग्राप पर मेसेज करो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगे इंस्टेग्राप आईडी की लभी वाल गई टेक केर बैबै